सरकारें वादा तो कर लेती हैं और वादे के बाद जब वो वादा मुकम्मल नहीं होता है तो कहीं ना कहीं लोग निराश होते हैं और जब लोग निराश होते हैं तो लोग फिर वोट नहीं देते हैं। लेकिन Jammu कश्मीर में तो सरकार ही नहीं थी, सरकार थी लेफ्टिनेंट गवर्नर की। 370 हटने के बाद जब लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा को जो है कारभार दिया गया तो Kashmiri पंडितों के लिए एक खूबसूरत तोहफा जो है मनोज सिन्हा जी के तरफ से आया और वो खूबसूरत तोहफा था फुटबॉल टर्फ। फुटबॉल टर्फ जो वर्ल्ड क्लास फुटबॉल टर्फ है वो ये मेरे पीछे इस ग्राउंड में बनना था। आप देख सकते हैं कि लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जो है इसका शिलान्यास किया, इसका बाज़ाब्ता इनाग्रेशन किया और यहाँ पे जो है 7 फरवरी 2024 को इसका बाज़ाब्ता जो है वादा किया गया कि Kashmiri पंडितों के लिए जो है यहाँ पे एक वर्ल्ड क्लास फुटबॉल टर्फ बनाया जाएगा। और उसके बाद ये भी बताया गया कि उसकी लागत मिनिमम जो है 5.7 करोड़ की होगी और उसमें जीवन पवेलियन बनेगी जिसमें 600 स्पेक्टेटर्स बैठ पाएंगे और उस टर्फ के अंदर अगर मैच होंगे तो वो मैच देख पाएंगे। आप thestraightline के द्वारा सईद अजहर को सुन रहे हैं और आज हम यहाँ पे आए हैं ग्राउंड सिचुएशन देखने के लिए कि 7 फरवरी के बाद 2024 के बाद इसका काम शुरू क्यों नहीं हुआ। और जब हम यहाँ आए आप देख सकते हैं अंदर जो है ग्राउंड था एक, बच्चे आते थे खेलते थे शाम को इसी ग्राउंड के अंदर, लेकिन इस ग्राउंड में टर्फ बनना कहीं पे भी दिख नहीं रहा था। लेकिन बाद में हमने जब इंक्वायर किया तो ये पता लगा कि जिस कंपनी को ये टेंडर मिला है उस कंपनी ने कुछ इश्यूज़ यहाँ पे रेज़ किए थे, जो इश्यूज़ जो है अभी एड्रेस हो रहे हैं और अब जो है इसका काम आज शुरू हुआ है। आप देख सकते हैं कि एक हैंडपम्प भी यहाँ पे लगाया गया है, उसके अलावा जेसीबी मशीन ने कुछ काम थोड़ा बहुत शुरू किया और वहाँ पे मज़दूरों के लिए भी कुछ जगह बनाई गई है जहाँ पे वो मज़दूर रहेंगे। और एक कोलकाता की कि बैंगलोर की कंपनी है, पूरा पता नहीं है, बट स्टिल एक कंपनी को जिसको अलॉट किया गया है उनके जो एम्प्लॉय है वो यहाँ पे पहुँच रहे हैं। लेकिन जिस तरीके का काम देखा जा रहा है उस तरीके से यही लगता है कि 2025 आते आते जो है शायद यहाँ पे वो फुटबॉल टर्फ बनेगा। कहीं ना कहीं मनोज सिन्हा की सोच जो है वो बहुत पॉजिटिव है। वो चाहते हैं कि Kashmiri पंडितों के लिए कुछ करना, उनके लिए कुछ ऐसा करना कि वो याद रखें। और ख़ास तौर पे ये जो वर्ल्ड क्लास फुटबॉल टर्फ था वो उनका सपना था कि यहाँ पे बने, लेकिन आ, सरकारी तंत्र ऐसा होता है, उस तंत्र में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो शायद इन प्लेस नहीं होती हैं, जिसकी वजह से काम डिले होते हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये पूरा ग्राउंड जो है अभी भी इसकी हालत खस्ता है। इस ग्राउंड में कोई पॉजिटिव चीज़ नहीं दिख रही है। थोड़ा बहुत जो है जेसीबी ने काम किया है, लेकिन इस ग्राउंड में वर्ल्ड क्लास फुटबॉल टर्फ बनेगा वो कहीं दिख नहीं रहा है। और जिस तरीके की पेस खास तौर पे सरकार की होती है कोई भी काम करने, वो नहीं दिख रही। और मैं देखें, मैं कीचड़ में चढ़ रहा हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस ग्राउंड में कीचड़ है, लेकिन फुटबॉल टर्फ अभी तक नहीं बना। 5.75 करोड़ का प्रोजेक्ट जो है ये था और उसके बाद 600 स्पेक्टेटर्स इसके इर्द गिर्द बैठते और उसके अलावा जो है सिंथेटिक टर्फ यहाँ पे बनता।
इट मीन्स कि जो टर्फ है वो सिंथेटिक होगा और वर्ल्ड क्लास टर्फ होगा। उस वर्ल्ड क्लास टर्फ के तर्ज के ऊपर जो है यहाँ पे इस मैदान में वो बनना था, लेकिन ये मैदान अभी भी जो है इंतज़ार कर रहा है कि कब इस पे जो है तेज़ी से काम शुरू होगा और कब ये टर्फ जो है वो कंप्लीट होगा। आप देख सकते हैं ये पूरे ग्राउंड को क्या हालात हैं। आ, मेरे साथ आ, मेरे कैमरामैन अंकित जी हैं जो यहाँ पे आप इस पूरे ग्राउंड को आपको दिखा रहे हैं और इस ग्राउंड में कहीं नहीं लग रहा है कि जिस भी कंपनी को ये प्रोजेक्ट दिया है वो कंपनी सीरियस है और जो डिपार्टमेंट यहाँ पे कार्य कर रहा है वो डिपार्टमेंट चाहता है कि जल्द से जल्द ये टर्फ बने। और यही लग रहा है कि चारों तरफ घास है और घास के अलावा जो है कुत्ते हैं जो इस ग्राउंड में घूम रहे हैं और उसके अलावा जो है टूटी फूटी कुछ फुटबॉल की वो जो गोल की जगहें होती हैं वो हैं और उसके अलावा कुछ इस मैदान में नहीं दिखता है। तवक्को तो यही है कि जल्द से जल्द ये टर्फ बने और जो वादा लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने किया है वो वादा पूरा हो और जल्द से जल्द जो है ये ग्राउंड बने। लेकिन देखने को यही मिल रहा है कि डिले डिले डिले, और इसलिए कोई भी कार्य अगर Jammu कश्मीर में हो रहा है वो कहीं ना कहीं डिले हो रहा है और डिले की वजह से वो कार्य पूरा नहीं हो रहा है। तो जब Jagti के लोग और ख़ासतौर पर कश्मीरी माइग्रेंट जो है इंतज़ार में है कब ये वादा पूरा होगा और कब ये टर्फ जो है पूरा कंप्लीट होगा। जुड़ते रहें thestraightline के साथ, देखते रहें स्ट्रेट लाइन।